तो ये जो iQOO का पैड है ना, ये इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है सबसे पहले तो, पर आपको दिखाऊंगा कि इसमें कितनी खतरनाक गेमिंग देखने मिलती है। तो इसमें जो Dimensity ninety three hundred plus processor है ना, वो लाइक एंटूटू बेंचमार्क पर भाई बीस इक्कीस लाख के ऊपर के स्कोर देता है। और इससे एक बात तो कंफर्म है कि डेफिनेटली पावरफुल टैब देखने मिलता है ओवरऑल सिनारियो को लेकर। और एक और चीज है, इसकी जो साइज है ना भाई जायंट है, तेरह इंच के ऊपर का टैबलेट है और इसमें ग्यारह हजार पांच सौ एम एच की बैटरी भी आती है। सो now अभी चेक करते हैं कि गेमिंग सिनारियो अच्छा है बुरा है, जो भी है पूरा चेक करके देखते हैं। वैसे देखो bgmi पे ग्लिचेस बहुत है, ऑप्टिमाइजेशन ढंग का नहीं है, अच्छे अच्छे पावरफुल फोन भी एफ पी एस के ग्लिच मार रहे हैं। Let's see इसके साथ भी क्या सीन देखने मिलता है। तो अभी एज ऑफ now देखो ये जो iQOO pad two Pro है ये इंडिया में लॉन्च भी नहीं हुआ, मैंने इसे बाहर से अरेंज किया है। और इसके अंदर अभी देखोगे ना जो ग्राफिक सेटिंग्स है bgmi पर, वो ऑलमोस्ट आपको स्मूथ पर सिक्सटी देखने मिलती है। एक घंटे की गेमिंग में भी देख लेंगे कि बैटरी ड्रॉप एंड ऑल वगैरह भी क्या रहा और एफ पी एस में अच्छा है, चिपकता है, क्या होता है, वो सारा पता चल जाएगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं टी डी एम से। तो तो टी डी एम पे जितना खेल के देखा है भाई, एक बात तो सिंपल है, फिफ्टी नाइन सिक्सटी के एफ पी एस आते हैं और पांच से दस मिनट का गेम प्ले में इतना ही कहूंगा कि आराम से सिक्सटी के एफ पी एस की गेम प्ले कर सकते हो। ऑन कैमरा करके देखा है दस मिनट, वहां पे अच्छा चल रहा है। ऑफ कैमरा भी बहुत बार खेल के देखा, काफी अच्छे से चल रहा है।
Reloading! Fire! Down! Clear! Reloading! Nice shot! Killing spree for the blue team! Down! Down! Expired! Reloading! Target down! Expired! Reloading! Killing spree for the blue team! Reloading!
The red team doesn't have.
और स्टार्ट करते हैं अभी इरांगल पे, क्योंकि यहाँ पर जो अभी अपना ये वाटर वाला इवेंट है ना, उसमें तो मतलब बंदे तो बागलों की तरह कूदते हैं, एक बात तो कंफर्म है। तो जैसे हम लोग कूदे तो वहां पर भाई बहुत बड़ा ग्लिच देखने मिला, बहुत ज्यादा ड्रॉप देखने मिला। सैंतालीस का एफ पी एस मैंने नोटिस किया, जो कि मेरे को एक्सपेक्टेड नहीं था। और जैसे मैंने कहा ना कि bgmi का ग्लिच पकड़ लो जो भी है, वो हमको डेफिनेटली यहाँ पर देखने मिले, क्योंकि ये टैब मैंने बस ऑन स्क्रीन अभी तक ट्राई नहीं किया, मतलब लाइव स्ट्रीम वगैरह पर pubg को, बट ऑफ स्क्रीन खेल के देखा है pubg भाई बहुत अच्छे से सिक्सटी चला देता है, पर भाई साहब bgmi पे भाई बहुत एफ पी एस के ड्रॉप देखने मिले। वैसे आप लोगों को शायद से पता होगा कि नहीं पता होगा, जस्ट बता देता हूँ। हम लोग है ना ऑनलाइन आके लाइव स्ट्रीम करते हैं, हर डिवाइस का टेस्ट भी करते हैं एफ पी एस मीटर लगा के, अच्छे फ्रेम आते हैं बुरे फ्रेम आते हैं, वो आपको लाइव स्ट्रीम पे पूरा रिजल्ट के साथ बता देता हूँ, कस्टम रूम लगा के भी इवेंट, और बहुत एकदम हेवी टेस्टिंग वहां पर कर लेते हैं। तो अगर ऐसा कोई टेस्ट देखना है iQOO pad two Pro का लाइव टेस्टिंग, तो एक बार कॉमेंट में जरूर बता देना, या फिर वीडियो पे चार हजार के ऊपर के लाइक फटाफट मार देना, ताकि टेस्टिंग आपको जल्दी देखने मिल जाए।
तो ओवरऑल अगर फाइनल कंक्लूजन दे दूं तो इतना समझ लो ये टैब सिक्सटी की गेमिंग करवाता है, बट मैं एक बात बोलूंगा, bgmi का ग्लिच की वजह से बहुत जगह एफ पी एस के ड्रॉप हुए। अगर आप लोग स्टार्ट का पंद्रह मिनट वाला गेम प्ले याद करोगे तो वहां पर सैंतालीस का ड्रॉप हुआ, बीस मिनट के अराउंड सत्तावन उनसठ चला, फिर तीस मिनट के अराउंड कुछ तिरेपन उनसठ चला और चालीस मिनट के अराउंड कुछ अड़तालीस उनसठ चला। मतलब एफ पी एस की बात कर रहा हूँ, इसके बीच में ऊपर नीचे जा रहा था और एंड में मतलब चौवन उनसठ आ गया, तो ऊपर नीचे सारा सीन देखने मिल रहा था। और जो बैटरी ड्रॉप देखने मिला ना वो इसके अंदर वो अभी तक का मैं कहूंगा कम है, बारह परसेंट का ही बैटरी ड्रॉप देखने मिला, जो कि मेरे हिसाब से काफी ज्यादा अच्छा है। बढ़ा काफी ज्यादा बड़ी बैटरी भी आती है। और टेम्परेचर में ज्यादा ऐसा कोई हीट नहीं हुआ, मतलब छत्तीस के अराउंड मैंने टेम्परेचर ज्यादा से ज्यादा नोटिस करे। तो ये था almost iQOO pad two Pro का gaming test. इतना है कि अगर इंडिया में iQOO इस टैब को लॉन्च करता है तो मैं यही फीडबैक दूंगा, सजेशन दूंगा कि तेरह इंच के अलावा एक ऑप्शन एक छोटा नया डाल दो या एक नई सीरीज चालू कर दो एटलीस्ट टैबलेट के अंदर, क्योंकि बहुत लोग टैब के अंदर गेमिंग करते हैं। तो मैं इतना बोलूंगा एटलीस्ट सात इंच के अराउंड तक का एक टैब बनाओ iQOO का, जो ऐसी तगड़ी परफॉर्मेंस निकाल के दे। हालांकि हम लोग मानते हैं bgmi पे ग्लिचेस है, बट फिर भी सात इंच के अराउंड कोई iQOO pad आएगा ना भाई, काफी ज्यादा एकदम तगड़ा होगा। तेरह इंच को तो लॉन्च करो ही करो, बट सात इंच के अराउंड तक का भी करो, उससे ज्यादा बड़ा नहीं, वो बहुत ज्यादा फिर अनकंफर्टेबल हो जाता है बहुत लोग के लिए। तो ये सारे मेरे थॉट्स थे। तो ये वीडियो टेस्टिंग आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर शेयर कर देना, एंड हो सके तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और लाइव टेस्टिंग देखना होगा तो कमेंट में जरूर बता देना, और लाइक का टारगेट भी कंप्लीट कर देना ताकि वो वीडियो आपको जल्दी मिल जाए। और हाँ, ये रही एक और वीडियो आपके टेस्ट के हिसाब से मस्त में आ रही होगी, रिकमेंड हो रही होगी, क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो। और सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर से बता रहा हूँ, सब्सक्राइब कर लेना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट टेस्टिंग में, अभी के लिए बाय।